हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? Welcome to study point JK, this is Shoaib. तो गाइस आज हमारा मॉक टेस्ट है जनरल नॉलेज के ऊपर, ठीक है। तो बात करें यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, जिसका लेवल हमने यहाँ पे बैलेंस रखने की कोशिश करी है, ठीक है। पास के कुछ पेपर्स को एनालाइज करा, उसके बाद यहाँ पे चीज़ें फ्रेम करी हैं। तो आपका जो आगे एग्जाम स्केड्यूल्ड है, जैसे आपका जूनियर असिस्टेंट का पटवारी का एग्जाम होना है, वहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि सेम पैटर्न पे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आप हमारे साथ यहाँ पे जो भी लाइव जुड़े हो, सेशन को शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ भी, ताकि यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा हो जाए। उसके बाद हम यहाँ पे चीज़ें स्टार्ट करते हैं और सेशन को लाइक भी कर दें गाइस, ओके। उसके बाद जो है आपने एक काम करना है, लास्ट पे जो है आप क्या करेंगे, अपना स्कोर बताएंगे, ठीक है, कि ट्वेंटी में से आपके कितने करेक्ट हुए, एक ये करना है। उसके बाद ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग को भी डाल देना, ठीक है। उसके बाद बताना कि आपका क्या स्कोर रहा है। देखें अब हमारा यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, The Himalayas between Satluj and Kali River are known as Punjab Himalaya, Kumaon Himalaya, Nepal Himalaya, none of these. बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा, बताओ गाइस। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका बी, कुमाऊं हिमालय, ठीक है। कुमाऊं हिमालय बोला जाता है उस हिमालय का जो आपका सतलुज और काली रिवर के बीच में है, ठीक है। इसी तरह इसी तरह मैं आपको बता दूं, हिमालय की डिवीजन करी गई है रीजन के बेसिस के ऊपर, वेस्ट टू ईस्ट से, ठीक है। जो पार्ट आपका Indus and Sutlej river, Indus and Sutlej river के बीच में है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं पंजाब हिमालय, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। और जो पार्ट आपका आता है सतलुज एंड काली रिवर के बीच में, अभी हमने देखा, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं आपका कुमाऊं हिमालय। इसी तरह जो पार्ट है आपका Kali river and Teesta river के बीच में, उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है आपका नेपाल हिमालय, ठीक है। ये भी आपने याद रखना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। यहाँ पे सतलुज और काली का पूछा गया था, ओके। उसके बाद जो पार्ट आपका Teesta river, Teesta river and Brahmaputra river के बीच में है, ठीक है, उस हिमालय के पार्ट को क्या बोलते हैं, उसको बोला जाता है आपका आसाम हिमालय, ठीक है। आपको ये भी याद रखना है। उसके बाद देखिए हमारे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको यहाँ पे मैच करना है हिल्स को रीजन्स के साथ, ठीक है। Match the following hill of the India with region. Hill आपके यहाँ पे सबसे पहले है जावेरी हिल, उसके बाद यहाँ पे देख लें डोडा बीटा, उसके बाद है जैंतिया हिल, उसके बाद आपका पटकाई हिल। और यहाँ पे रीजन देख सकते हैं आप, ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट, पूर्वांचल, मेघालय प्लेट्यू। बताएं यहाँ पे कौन सी ऑप्शन में से जो है आपका जो है वो करेक्ट आंसर होगा।
जावेरी हिल की अगर स्टेट की बात करेंगे तो स्टेट स्टेट बताओ इसकी, कौन सी स्टेट में आपकी जावेरी हिल? स्टेट है गाइस तमिलनाडु, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे रीजन की बात करेंगे तो यहाँ पे मेंशन करे हुए हैं तो कहाँ पे है? ईस्टर्न घाट में, ठीक है, फर्स्ट का ए। इसी तरह डोडा बीटा की स्टेट बताओ मुझे, कौन सी स्टेट में डोडा बीटा? तमिलनाडु में, ठीक है। तो यहाँ पे जो रीजन मेंशन करे हुए हैं तो उनमें कहाँ पे है डोडा बीटा? वेस्टर्न घाट में, ठीक है, टू का बी। उसके बाद जैंतिया हिल कहाँ पे है? मेघालय में, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पे थ्री का डी हो जाएगा, मेघालय प्लेटू में है, ठीक है, थ्री का डी। उसके बाद बताओ मुझे पटकाई हिल कहाँ पे है? पटकाई हिल पूर्वांचल में, ठीक है, फोर का क्या हो जाएगा? C, okay, one A two B three D four C, okay. तो यहाँ पे देखो स्टेट का मैंने आपको बता दिया, जावेरी हिल का कौन सी स्टेट में? तमिलनाडु में, डोडा बीटा आपकी यहाँ पे तमिलनाडु में, ठीक है। इसी तरह वेस्टर्न घाट के ऊपर यहाँ पे मैं आपको पूछता हूँ, मुझे बताओ वेस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक कौन सी है? बताओ। वेस्टर्न घाट की हाईएस्ट पीक है अनामुड़ी, ठीक है। अब मुझे आप अनामुड़ी की स्टेट बता दो, कौन सी स्टेट में बताओ। ये आपकी है कहाँ पे? केरला में, ठीक है, अनामुड़ी जो हाईएस्ट पीक है। उसके बाद अनामुड़ी को और किस नाम से जाना जाता है ये भी आपको बताना चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया होगा, ठीक है, तो आपको बताना चाहिए इसको जो है और जाना जाता है एलिफेंट हेड के नाम से, ठीक है। अब आपको मैंने यहाँ पे बोला कि ये हाईएस्ट पीक है, तो मुझे इसकी हाइट भी बता दो, बताओ इसकी हाइट क्या होगी, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। टू सिक्स नाइन फाइव मीटर इसकी हाइट है, ठीक है, ओके। उसके बाद अनामुड़ी कहाँ पे है, इसकी लोकेशन की बात करें तो इराविकुलम नेशनल पार्क जो कहाँ पे है, जो आपका केरला स्टेट में है, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद यहाँ पे जो है आपका, आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, one A two B three D four C, तो यहाँ पे देख लें आपका थ्री ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन की, तो following are the recent landform among the major physiographic division of India. बताओ यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Island and the peninsular plateau, उसके बाद Himalayas and the northern plains, the peninsular plateau and the Indian desert या नन ऑफ this. बताओ, कुछ नहीं है गाइस इस क्वेश्चन में, रिसेंट लैंडफॉर्म का पूछा है, ठीक है। तो रिसेंट आपकी कौन सी? हिमालयस, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे होता यंग एंड फोल्ड माउंटेन्स कौन से, तो अगेन से यंग यानी कि रिसेंट, ठीक है, तो वो आपके वो भी हिमालयस जो है उसका राइट आंसर होता, ओके। यहाँ पे एंड द नॉर्दर्न प्लेन्स ये भी इन सब में से रिसेंट है, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन की, pick out the correct sequence of mountain ranges from north to south, ठीक है, आपको नॉर्थ से साउथ बताना है। देखो सबसे पहले आपका ए ऑप्शन है यहाँ पे ग्रेट हिमालय, उसके बाद मिडल हिमालय, उसके बाद आउटर हिमालय, उसके बाद है यहाँ पे ट्रांस हिमालय, उसके बाद middle Himalaya, great Himalaya, trans Himalaya, outer Himalaya, उसके बाद सी आपका यहाँ पे trans Himalaya, great Himalaya, middle Himalaya, outer Himalaya या नन ऑफ this. बताओ बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा फोर्थ क्वेश्चन का। कई सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक भी कर दो। देखो यहाँ पे आ, सबसे पहले ए ऑप्शन में आप देखो आपका ट्रांस हिमालय लास्ट पे है, जो कि नहीं होना चाहिए। ट्रांस हिमालय आपको फर्स्ट पे चाहिए, तो आपका यहाँ पे ए एलिमिनेट हो गया। उसके बाद यहाँ पे बी में मिडिल हिमालय, ये भी नहीं आएगा, ठीक है। डी में सी में यहाँ पे देख लो ट्रांस हिमालय पहले है तो यही है आपका, ठीक है। सबसे पहले आपका ट्रांस हिमालय आएगा, उसके बाद आपका ग्रेट हिमालय आएगा, उसके बाद आपका मिडिल हिमालय आएगा, लास्ट पे जो है आपका आउटर हिमालय आएगा, ठीक है। Great Himalaya, middle Himalaya and outer Himalaya, ये डिवीजन है किसकी, हिमालयाज की। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए सबसे पहले कौन सा आएगा आपका, ट्रांस हिमालयाज आएगा, ठीक है। तो ट्रांस हिमालयाज में कौन कौन सी रेंजेस है, काराकोरम, ठीक है, उसके बाद लद्दाख, ठीक है, उसके बाद जांस्कर रेंज, ठीक है। ये भी नॉर्थ से साउथ का ही सीक्वेंस है। सबसे पहले आपको काराकोरम आएगा, उसके बाद आपका लद्दाख रेंज आएगा, सबसे उसके बाद आपका जांस्कर रेंज आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मुझे बताओ फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा था, Koina dance is associated with which state, Odisha, Chhattisgarh, Jharkhand या नन ऑफ these, बताओ। कोइना डांस जो है कौन सी स्टेट के साथ एसोसिएटेड है, तो ये है कौन सी स्टेट के साथ, उड़ीसा के साथ, ठीक है। उड़ीसा के जो अदर फोक डांसेज है वो कौन से हैं आपके, वो हो गया आपका ओडिसी, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद घुमुरा, ठीक है, ये भी याद रखना। उसके बाद डांडा नाचा, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद बात करें यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन की। सिक्स क्वेश्चन आपका यहाँ पे बाराचुकी फॉल्स, ठीक है, Barachukki fall is in which state of India, बताओ। कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना या तमिलनाडु, बताओ सिक्स क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आपको पूछा गया बाराचुकी फॉल का, तो बताओ। देखो बाराचुकी फॉल आपका कहाँ पे है, कर्नाटका में, ठीक है, ओके। उसके बाद कर्नाटका में आपका एक आइलैंड टाउन है, आपका एक आइलैंड टाउन है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है आपका शिवानासा मुद्रा, ठीक है। यहाँ पे आपके दो वाटरफॉल हैं, एक तो मैंने आपको बता दिया बाराचुकी वाटरफॉल, ठीक है। उसके बाद है आपका कौन सा, गगाना चुकी वाटरफॉल, ठीक है। तो ये जो दोनों यहाँ पे आप फॉल्स देख रहे हो, ये क्रिएट किए जाते हैं कौन सी रिवर के द्वारा, रिवर कावेरी, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। उसके बाद बात करें यहाँ पे सेवन्थ क्वेश्चन की, who was the main architect of the Red Fort, ठीक है। ऑप्शंस यहाँ पे देख लो, ए आपका उस्ताद अहमद लाहौरी, उसके बाद बी आपका अताउल्ला, सी आपका यहाँ पे मोहम्मद हुसैन जरीन कलाम, डी आपका यहाँ पे नन ऑफ these. बताओ रेड फोर्ट का मेन आर्किटेक्ट कौन था।
इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ए उस्ताद अहमद लाहौरी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन है आपका, which the following is the longest river originates in India, ठीक है। A Brahmaputra, B Ganga, C Yamuna, D Godavari. बताओ यहाँ पे एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो बात करेगा इसके राइट आंसर की तो वो आपका बी गंगा, ठीक है। गंगा रिवर जो है आपका लॉन्गेस्ट रिवर है जो ओरिजिनेट होता है इंडिया में। उसके बाद इसकी यहाँ पे टोटल लेंथ की बात करें तो 2525 किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद मुझे ये बताओ गंगा रिवर जो है ओरिजिनेट कहाँ से होता है, बताओ गंगा रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है। बेसिकली देवप्रयाग पे ना दो रिवर आके जो है यहाँ पे मिलते हैं, कौन से, एक आपका आ गया अलकनंदा, दूसरा आ गया आपका भागीरथी रिवर। जब ये दो रिवर यहाँ पे मिलते हैं उसके बाद जो रिवर बनता है उसको बोलते हैं गंगा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद मुझे बताओ भागीरथी रिवर, रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है, भागीरथी रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है, तो ये आपका ओरिजिनेट होता है गंगोत्री से, ठीक है। उसके बाद मुझे बताओ अलकनंदा रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है, तो अलकनंदा रिवर आपका ओरिजिनेट होता है कहाँ से, बद्रीनाथ से, ठीक है। इसी तरह आप मुझे बताओ भागीरथी रिवर के ऊपर कौन सा डैम है, बताओ भागीरथी रिवर के ऊपर कौन सा डैम है, तो डैम का नाम क्या है आपका, टेहरी डैम, ओके। आपका ये टेहरी डैम जो है कौन सी स्टेट में है, उत्तराखंड में। तो टेहरी, टेहरी डैम की यहाँ पे बात करें तो ये आपका हाईएस्ट डैम ऑफ इंडिया है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है गाइज। उसके बाद गाइज मुझे बताओ अलकनंदा को, ठीक है, अलकनंदा को विष्णु प्रयाग पे आके कौन सा रिवर जो है यहाँ पे मीट करता है, ठीक है, विष्णु प्रयाग पे बताओ। आपको यहाँ पे पता होना चाहिए जितने यहाँ पे आपके पंच प्रयाग है, ठीक है, इन सब के नाम पता होना चाहिए और यहाँ पे आके कौन कौन सा रिवर अलकनंदा या जिस भी रिवर को मीट कर रहा है वो रिवर भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। विष्णु प्रयाग पे अलकनंदा को आके कौन सा रिवर मिलता है, वो आपका रिवर है कौन सा, धौली गंगा, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए, धौली गंगा, ओके। उसके बाद आपको यहाँ पे मैं पूछता हूँ, मुझे बताओ नंद प्रयाग पे आके, ठीक है, नंद प्रयाग पे आके अलकनंदा को कौन सा रिवर आके यहाँ पे मीट करता है, नंद प्रयाग पे, बताओ। जैसे यहाँ पे विष्णु प्रयाग है, ऐसे मुझे बताओ नंद प्रयाग पे कौन सा रिवर आके अलकनंदा को मीट करता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, नंदाकिनी, ठीक है। यहाँ पे जगह नहीं है, आप लिख लें नोट्स में नंदाकिनी, ठीक है। इसी तरह आप मुझे बताओ, यहाँ पे मैंने आपको विष्णु प्रयाग का बताया, उसके बाद यहाँ पे नंद प्रयाग का बताया, उसके बाद उसके बाद आप मुझे बताओ कर्ण प्रयाग पे यहाँ पे, ठीक है, कौन सा रिवर आके अलकनंदा को मीट करता है कर्ण प्रयाग पे, बताओ। कर्णप्रयाग पे अलकनंदा को कौन सा रिवर आके मीट करता है? आपको नाम याद रखना है पिंडार गंगा, ठीक है। कहीं जितने यहाँ पे सेशन देख रहे हो सारे आप आंसर करो, ठीक है, पिंडार गंगा। उसके बाद आपको मैं एक और चीज़ पूछता हूँ, यहाँ पे क्या विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्णप्रयाग, ठीक है, देवप्रयाग यहाँ पे हमारा पांचवा प्रयाग है। उसके बाद यहाँ पे है आपका एक और, इसका नाम क्या है यहाँ पे, रुद्रप्रयाग, ठीक है। तो मुझे बताओ रुद्रप्रयाग पे अलकनंदा को कौन सा रिवर आके मीट करता है? रुद्रप्रयाग पे यहाँ पे आपका आता है मंदाकिनी, ठीक है, मंदाकिनी रिवर। और मंदाकिनी रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होता है बताओ, बताओ कहाँ से ओरिजिनेट होता है आपका मंदाकिनी रिवर? तो ये आपका ओरिजिनेट होता है केदारनाथ से, ठीक है, जो वेस्ट पे है किसके, बद्रीनाथ के, बद्रीनाथ के वेस्ट पे आपको मिल जाएगा केदारनाथ, ठीक है। इसी तरह केदारनाथ के वेस्ट पे है आपका गंगोत्री, ठीक है, जहाँ से आपका भागीरथी रिवर ओरिजिनेट होता है। तो इसी तरह गंगोत्री के वेस्ट पे है आपका यमुनोत्री, जहाँ से आपका यमुना रिवर ओरिजिनेट होता है, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको याद होनी चाहिए। बाकी अभी जो है आप इसको नोट डाउन करेंगे अपने नोट्स पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताओ मुझे नाइन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। Given below is a sequence of the district of Union Territory of Jammu and Kashmir arranged in the north to south direction. Identify the correct option, ठीक है। आपको यहाँ से नॉर्थ से साउथ यहाँ पे अरेंज करना है, जो भी आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स दिए गए हुए हैं जम्मू कश्मीर के, ठीक है। ए आप यहाँ पे देख लें गांदरबल, अनंतनाग, रामबन, जम्मू। उसके बाद बी आपका यहाँ पे जम्मू, अनंतनाग, रामबन, गांदरबल। सी आपका यहाँ पे अनंतनाग, रामबन, जम्मू, गांदरबल। उसके बाद डी आप यहाँ पे रीड कर सकते हो गांदरबल, अनंतनाग, जम्मू, रामबन। बताओ नॉर्थ से साउथ पूछा हुआ है, ठीक है। जब जम्मू कश्मीर को देखोगे नॉर्थ पे जो आपको कश्मीर पड़ जाएगा, साउथ में है क्या जम्मू, ठीक है। तो कश्मीर के जो आपके डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसको आप पहले रखें, नॉर्थ से साउथ का पूछा हुआ है तो आपका जो जम्मू है वो बाद में आ जाएगा, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पे देख लें गांदरबल, अनंतनाग, रामबन, जम्मू, यही इसका राइट आंसर है, ठीक है। बी यहाँ पे जम्मू सबसे पहले दिया तो ये नहीं होगा, ठीक है। अनंतनाग, रामबन, जम्मू, जम्मू यहाँ पे थर्ड नंबर पे दिया, ये भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि बाद में गांदरबल है इसलिए हमारा सी भी यहाँ पे एलिमिनेट हो जाता है। बात करें यहाँ पे डी ऑप्शन की, डी ऑप्शन में आप यहाँ पे देख लें अनंतनाग है, उसके बाद यहाँ पे जम्मू है, उसके बाद रामबन है, रामबन यहाँ पे लास्ट पे नहीं आएगा, लास्ट पे जो है आपका जम्मू आएगा, इसलिए हमारा यहाँ पे डी भी एलिमिनेट हो जाता है। नाइन्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लें with which are the following state is the Baan Ganga festival associated, ठीक है। बताओ बान गंगा कौन सी स्टेट का फेस्टिवल है, पंजाब, सिक्किम, उत्तराखंड या महाराष्ट्र? बताओ।
बान गंगा गाइज आपका जो फेस्टिवल है ये कौन सी स्टेट का है? ये है आपका डी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कहाँ पे? महाराष्ट्र में मुंबई में इसको सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और मुंबई में कहाँ पे? मलाबार हिल में, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद आपको मैं पूछता हूँ, मुझे बताओ कौन से मंथ में जो है इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है? तो in the month of January, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और फर्स्ट टाइम ये फेस्टिवल कब सेलिब्रेट हुआ था? 1992 में, आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पे इलेवेंथ क्वेश्चन की। इलेवेंथ क्वेश्चन है आपका, Mappila rebellion is associated with which of the following state, बताओ, ठीक है। A Bihar, B Gujarat, C Punjab, D Kerala. बताओ यहाँ पे जिनको इसका आंसर पता है, साथ ही साथ आप मुझे ईयर भी बता दो इसका, इसका ईयर क्या है। देखो गाइस यहाँ पे पूछा हुआ है आपको मपिला रिबिलियन का, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका डी केरला, ठीक है। मपिला रिबिलियन को हम और जो है किस नाम से जानते हैं बताओ? मलाबार रिबिलियन, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको यहाँ पे ईयर पूछा था, ईयर बताओ मेरे को। तो ईयर की बात करें 1921, ठीक है। और ये जो यहाँ पे आप देख रहे हो एगिटेशन किसके अगेंस्ट था बताओ? तो ये था आपका British colonial rule and Hindu landlords के अगेंस्ट था, ठीक है। आप बताओ ये स्टार्ट किसने करा था, ये भी बता दो, स्टार्टेड बाय या who led this rebellion बताओ, आपको ये नाम पता होना चाहिए, ठीक है, देख लें। वरियुम कुन्नाथ, ठीक है, कुंजाहमद हाजी, ठीक है, वरियुमन कुन्नाथ कुंजाहमद हाजी, ये आपको नाम पता होना चाहिए। इन्होंने स्टार्ट करा था क्या, मलाबार रिबिलियन, ठीक है, इन द ईयर 1921, ठीक है। उसके बाद इसको यहाँ पे आपने देखा मबेलिया रिबिलियन भी बोलते हैं। और कौन सी स्टेट के साथ ये एसोसिएटेड है, तो क्या, कौन सी स्टेट है आपकी वो केरला, ये भी आपको याद रखना है। सारी information exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन बन सकता है। बात करें यहाँ पे ट्वेल्थ क्वेश्चन की, Kuka movement is associated with which of the following state, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बताना है कुक्का मूवमेंट का, असम, बंगाल, उसके बाद सी है आपका यहाँ पे पंजाब, डी है आपका यहाँ पे महाराष्ट्र, बताओ। इसका राइट आंसर है गाइस वो है आपका सी पंजाब, ठीक है। कुका मूवमेंट जो है वो किस स्टेट के साथ एसोसिएटेड है, पंजाब के साथ, ठीक है। और हम कुका मूवमेंट को किस नाम से जानते हैं, नमधारी मूवमेंट, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आप मुझे बताओ, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे इसके ईयर की, तो इसका ईयर क्या है, बताओ। 1872, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 1872 का दिन था, ओके। आ, ये जो आपकी नमधारी मूवमेंट है बेसिकली आ, ये सिखिज़्म के विद इन एक सेक्ट है, ठीक है, जिसको जो है आ, आपको यहाँ पे ये नाम भी याद रखना है, सतगुरु राम सिंह जी, ठीक है, सतगुरु राम सिंह जी, इनके द्वारा यहाँ पे इस मूवमेंट को स्टार्ट करा गया था, ठीक है। ये मूवमेंट थी बेसिकली किसके लिए कि सिखिज़्म के अंदर जो रिलीजियस प्यूरिफिकेशन है वो ये करना चाहते थे, ओके। बाद में इसको पॉलिटिकल शेप मिला, कब मिला? जब ये जो है सिख रूल चाहते थे कहाँ पे, पंजाब में, ठीक है, किसके अगेंस्ट, ब्रिटिश जो कॉलोनियल रूल था उसके अगेंस्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कौन सी स्टेट के साथ एसोसिएटेड है, पंजाब के साथ। उसके बाद यहाँ पे बात करें ट्वेल्थ क्वेश्चन की, बताओ यहाँ पे ट्वेल्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पे, with reference to the Indian freedom struggle which one of the following is correct chronological order of the given events, ठीक है। यहाँ पे इवेंट्स को रीड करें और बताएं सबसे पहले इवेंट कौन सा हुआ था, उसके बाद कौन सा हुआ था और लास्ट पे आपका कौन सा इवेंट हुआ था, बताओ। ईयर बताओ आपको यहाँ पे होंगे, उसके बाद ही आप इसका आंसर अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपका कौन सा इवेंट हुआ था इन इवेंट्स में से, देखो पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था और ये ईयर की बात करें तो 1905, ठीक है। उसके बाद आपका सूरत स्प्लिट हुआ है, ठीक है, इन इवेंट्स में से। तो ये आपका कब हुआ है, 1907 में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लखनऊ पैक्ट दिया गया, तो लखनऊ पैक्ट आपका लास्ट पे हुआ था और ईयर की बात करें तो 1916 में, ठीक है। पार्टीशन ऑफ बंगाल सबसे पहले, सूरत स्प्लिट उसके बाद और लखनऊ पैक्ट उसके बाद। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है, पार्टीशन ऑफ बंगाल देख लें। उसके बाद आपका यहाँ पे लखनऊ पैक्ट, ये हमारा ए नहीं है। उसके बाद बात करें यहाँ पे बी की, तो बी यहाँ पे हो जाएगा थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर। बात करें यहाँ पे फोर्टीन क्वेश्चन की, in which session did the Indian National Congress declared Purna Swaraj, ठीक है, यानी कि complete independence to be its goal. Lahore session 1929, Lucknow 1916, Tripura 1939, उसके बाद आपका लाहौर 1940। बताओ कौन से सेशन में जो है आपका पूर्ण स्वराज डिक्लेयर किया गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस के द्वारा, बताओ। बहुत एग्जाम्स में ये क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है। देखो इसका जो राइट आंसर है वो आपका ए लाहौर 1929 सेशन में जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस ने डिक्लेयर किया था कि उसका जो क्या एम है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मुझे बताओ लाहौर 1929 सेशन में यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन थे, बताओ। तो यहाँ पे प्रेसिडेंट थे आपके कौन से, जवाहरलाल नेहरू, ये भी आपको पता होना चाहिए, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है इसी पूर्ण स्वराज को पब्लिक डिक्लेरेशन जो है वो कब मिला था, 26 जनवरी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, 26 जनवरी नाइनटीन थर्टी को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैं एक और क्वेश्चन पूछता हूँ, मुझे बताओ फर्स्ट टाइम फ्लैग जो है वो कहाँ पे होस्ट हुआ था, ठीक है। इंडियन फ्लैग जो है फर्स्ट टाइम कहाँ पे होस्ट किया गया था और किन के द्वारा किया गया था ये भी बताना, बताओ। देखो फर्स्ट टाइम जो है आपका इंडियन फ्लैग वो होस्ट हुआ था कहाँ पे, कोलकाता में। कोलकाता में कहाँ पे, तो ये भी देख लो, ठीक है। कोलकाता में, कोलकाता में कहाँ पे, पारसी बीगन स्क्वायर, ठीक है, ग्रीन पार्क भी बोलते हैं इसको। उसके बाद किसके द्वारा किया गया था, ये किया गया था मैडम बीकाजी कामा, ठीक है, ये भी आपको बताना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो इंडियन फ्लैग था ना, ये भी आपको क्वेश्चन आ, आ सकता है कि इसके जो कलर्स पे आपको पूछा जा सकता है कि ये जो फर्स्ट टाइम होस्ट किया गया था पारसी बीकन स्क्वायर में, ठीक है, मैडम बीकाजी कामा के द्वारा, यहाँ पे इसके कलर्स बताएं, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स थी, जिसमें आपका रेड कलर था, जिसमें आपका येलो कलर था और जिसमें आपका ग्रीन कलर था। अभी, अभी जो इंडियन फ्लैग्स में कलर है वो आपके कौन से, वो रेड नहीं है, आपका कौन सा सैफरॉन है, ठीक है ना। उसके बाद आपका वाइट है और उसके बाद आपका ग्रीन है, ठीक है। जब फर्स्ट टाइम होस्ट किया गया था तब जो है रेड था, येलो था और ग्रीन जो है एज इट इज़ वैसे ही था, ठीक है। अब मुझे आप यहाँ से एक और चीज़ बताओ, सैफरॉन कलर जो अभी आप इंडियन फ्लैग में देखते हो ये आ, किसका सिंबल है, ठीक है। सैफरॉन कलर क्या दर्शाता है, देखो सैफरॉन कलर जो है ये आपका सिंबल है किसका, करेज एंड, करेज एंड बताओ स्ट्रेंथ, ठीक है। इसी तरह वाइट कलर जो है यहाँ पे क्या सिंबलाइज करता है बताओ। वाइट कलर की यहाँ पे अगर बात करेंगे, देखो वाइट कलर का मतलब हो गया पीस एंड ट्रूथ, ये भी आपको याद रखना है, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, ठीक है। आया भी है, इंडियन फ्लैग का कलर वहाँ पे पूछा था, तो आप एक्सपेक्ट करेंगे यहाँ पे आपको ये भी पूछा जा सकता है कि ये क्या सिंबलाइज कर रहा है। उसके बाद ग्रीन कलर की यहाँ पे बात करें तो बताओ ग्रीन कलर क्या सिंबलाइज करता है, फेथ, ठीक है। तो वाइट कलर में आपको यहाँ पे एक व्हील भी देखने को मिलता है जिसका नाम क्या है, धर्मा चक्रा, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे अब हम कहीं और ही चले जाएंगे, बात करें यहाँ पे फिफ्टींथ क्वेश्चन की। देखो फिफ्टीन क्वेश्चन आपका, in which of the following only decade India's population had shown negative growth, बताओ। लास्ट मैंने अपनी वीडियो में ना डिस्कस भी करा हुआ है किसी, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन। गाइस इस पीडीएफ को पता नहीं क्या हो गया, बताओ।
ये एडजस्ट नहीं हो रहा है, आपको यहाँ पे रीड हो रहा है, ठीक है। ऑप्शन से आपके यहाँ पे nineteen hundred one to eleven, उसके बाद अभी आपका यहाँ पे option nineteen hundred eleven to twenty one, C आपका यहाँ पे nineteen twenty one to nineteen thirty one, D आप यहाँ पे रीड कर सकते हो nineteen thirty one to nineteen forty one, ठीक है। ऑलरेडी क्वेश्चन डिस्कस करा हुआ है, इसका जो आपका राइट आंसर है वो है आपका nineteen hundred eleven to nineteen twenty one में जो है आपका नेगेटिव ग्रोथ रेट देखने को मिला था, ठीक है। उसके बाद गाइज आप मुझे यहाँ पे बताओ सिक्सटीन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Which among the following state has the has highest population density, ठीक है, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल या उत्तर प्रदेश, बताओ कौन सी स्टेट में जो है हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी थी, बताओ according to census of India 2011। तो बात करें यहाँ पे इसके राइट आंसर की, ठीक है, यहाँ पे पूछा गया स्टेट का, तो इसका आंसर हो जाएगा बिहार, ठीक है। इसी तरह अगर मैं आपको पूछता हूँ बताओ यूटी कौन सी थी जिसमें आपको हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी देखने को मिली थी, तो यूटी की बात करें तो दिल्ली, ठीक है। तो दिल्ली की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है ना वो बिहार से भी ज़्यादा है, ये भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और बिहार की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है, ठीक है, 2011 सेंसस के हिसाब से बिहार की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो कितनी है, 1102 पीपल थे कितने पर स्क्वायर किलोमीटर पे, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे हाईएस्ट पूछा हुआ है। इसी तरह आप मुझे बताओ लोवेस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी जो है कौन सी स्टेट में है according to census of India 2011, तो वो है आपकी कौन सी, सिक्किम, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब इसी के साथ मैं आपको एक और क्वेश्चन पूछता हूँ, मुझे बताओ जो आपका सेंसस ऑफ इंडिया था, ठीक है, ये कौन सा सेंसस था, ठीक है, तो ये आपका था फिफ्टीन सेंसस, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। चलो इसी के साथ एक और क्वेश्चन बता दो मेरे को, मुझे बताओ ये जो आपका फिफ्टीन सेंसस हुआ था, ठीक है, यानी कि 2011 का सेंसस, इसमें सेंसस कमिश्नर और रजिस्ट्रार जनरल कौन थे, बताओ। Census commissioner and registrar general कौन थे, बताओ। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या है, सी एम चंद्रामुली, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको एक और, चलो छोड़ो, बताओ यहाँ पे सेवनटीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, which is the largest wheat producing state, बताओ which is the largest wheat producing state, बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब या हरियाणा, बताओ। यहाँ पे पूछा हुआ है आपको लार्जेस्ट वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट, ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब मुझे बताओ वीट आपकी जो है वो खरीफ क्रॉप है, रबी क्रॉप है या ज़ैद क्रॉप है, बताओ कौन सी क्रॉप है आपकी वीट। वीट की बात करेंगे तो ये आपकी रबी क्रॉप है, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और जो है अदर रबी क्रॉप्स बताओ मेरे को, जिसमें आपका बार्ले भी आ जाएगा, ठीक है, जिसमें आपका ग्राम भी आ जाएगा, जिसमें आपका पीस भी आ जाएगा, ओके। इसी तरह मुझे बताओ आपका जो राइस है वो कौन सी क्रॉप है, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपकी खरीफ क्रॉप है, ठीक है। और राइस की बात करो तो मुझे बताओ राइस जो है सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में प्रोड्यूस होता है इंडिया की, बताओ।
कहाँ पे होता है? वेस्ट बंगाल में, ठीक है। इसी तरह मुझे बताओ मेज़ जो है कौन सी स्टेट में जो है सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है? कल मैंने आपको पूछा था लास्ट जो हमारा मॉक टेस्ट हुआ था, ठीक है, कि जम्मू कश्मीर में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे मेज़ की सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होती है, ठीक है, तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है बताओ। तो जिन्होंने कल की वीडियो नहीं देखी है आप जो है इसी चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाना, ठीक है, वहाँ पे आपको सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी, आप जो है आराम से देख सकते हो। देखो यहाँ पे मैंने बोला जम्मू कश्मीर में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मेज़ की प्रोडक्शन होती है, तो वो है आपका उधमपुर। इसी तरह मैंने पूछा था कि कश्मीर में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, तो कश्मीर में आपका कुपवाड़ा। तो यहाँ पे देखो मेज़ की प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में होती है बताओ, तो कौन सी स्टेट में होती है आपकी मेज़ की प्रोडक्शन? कर्नाटका में, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद चलो यहाँ पे बताओ एटीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। The concept of differential heating was primarily given to explain which of the following geographical phenomena in India, monsoon, jet stream, cyclones या उसके बाद डी आपका डेजर्ट स्टॉर्म्स। बताओ डिफरेंशियल हीटिंग जो है वो यहाँ पे कौन से फिनोमिना को जो है एक्सप्लेन कर रहा है, ठीक है। तो इसका इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ए मानसून। मैंने आपको बता दिया था अपनी प्रीवियस वीडियो में पूरा आपको मैंने ये समझा दिया था, ठीक है, किस तरह से जो है वो डिफरेंशियल हीटिंग होती है लैंड की, जिसकी वजह से जो है I T C Z की मूवमेंट होती है due to apparent movement of sun, ठीक है। तो आपका जो ये अपेरेंट मूवमेंट ऑफ सन है ये जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से और कहाँ तक होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में, ठीक है। और मानसून जो है इंडिया में कब आते हैं? जून से सितंबर के बीच में, ठीक है। और जून में यहाँ पे अराइवल टाइम होता है, सितंबर यहाँ पे बात करेंगे तो ये रिट्रीट कर रहा होता है, ठीक है, ये भी मैंने आपको बताया था। तो जून में जो है I T C Z कहाँ पे बनता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। इसी तरह जब ये रिट्रीट कर रहा होता है तो I T C Z कहाँ पे बनता है आपका, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सी स्टेट में आता है कि भी बताओ आप मेरे को। उसके बाद बात करें यहाँ पे नाइनटीन क्वेश्चन की, which who among who among the following personalities served as a last last time prime minister, ठीक है, last prime minister and first chief minister of Jammu and Kashmir, ठीक है। बताओ, बख्शी गुलाम मोहम्मद, सैयद मीर कासिम, सी गुलाम मोहम्मद सादिक, डी आपका यहाँ पे शेख मोहम्मद अब्दुल्ला। बताओ बताओ यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है गाइस वो है आपका सी, ठीक है, गुलाम मोहम्मद सादिक जो थे वो लास्ट प्राइम मिनिस्टर थे और फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे जम्मू एंड कश्मीर के। उसके बाद बात करें यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन की, which of the following option is incorrect with reference to passes found in the Pir Panjal range. बताओ, ठीक है, पीर पंजाल रेंज में आपके कौन कौन से पासेस हैं? हाजी पीर पास, बनिहाल पास, खरदुंगला पास, ठीक है। अब बताओ यहाँ से only A, only two, only three या ओनली टू एंड सी। बताओ, देखो जो आपका यहाँ पे यह है खरदुंगला पास, ठीक है, ये आपका पीर पंजाल में नहीं है, ठीक है। हाजी पीर पास आपको मिल जाएगा, बनिहाल पास मिल जाएगा, इसलिए यहाँ पे पूछा है इनकरेक्ट, ठीक है ना। तो आपका जो है ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी कि ओनली थ्री, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बता दूँ खरदुंगला पास का, ठीक है, इसको बोला जाता है क्या, गेटवे ऑफ नुब्रा वैली, ये भी आपको पता होना चाहिए।
ठीक है। उसके बाद खरदुंगला पास कहाँ पे है? ये है आपका लेह डिस्ट्रिक्ट ऑफ लद्दाख में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बता दूँ खरदुंगला पास को कौन मेंटेन करता है? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो आपको एक पी वाई क्यू के साथ सेशन एंड करवाता हूँ, ठीक है। जूनियर असिस्टेंट 2022 में क्वेश्चन आया था कि जो बी आर ओ है, ठीक है, ये कब फॉर्म हुई थी, बताओ। ईयर पूछा था, किसी एक शिफ्ट में आया था, ठीक है, बताओ। तो 1960 में, ठीक है। मंथ की बात करें तो मई, डेट की बात बात करें तो सेवन्थ ऑफ मई, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ गाइस हमारा सेशन एंड होता है। तो कैसी लगी आपको वीडियो जो है आप लाइक करके भी बताएंगे। तो इसी के साथ गाइस हमारा सेशन एंड होता है, ठीक है। बाकी आ, कैसी लगी वीडियो आप लाइक करके बताएंगे, ओके। अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। बाकी जितनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैंने दी है गाइस, इंडिविजुअल इन्फॉर्मेशन जो है ना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और हर यहाँ पे जो मैंने चीज़ें बताई हैं किसी ना किसी एग्ज़ाम में पूछी ही गई हैं, ठीक है। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम चीज़ें कर रहे हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे अननेसेसरी चीज़ों को नहीं देख रहे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है जितनी यहाँ पे मैंने आपको चीज़ें बताई हैं सब आपने जो है अपने नोट्स में इसको ऐड कर लेना है, ठीक है। तो thank you guys, bye. Next मैं आपको मिलूंगा किसी नए टॉपिक पे, मैं जो है आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या मॉक टेस्ट होगा, Telegram Channel का लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप ज्वाइन हो सकते हो। uh, बाकी uh, इस वीडियो में इतना ही था। Okay guys, bye.